So hello dear guys, welcome back. This is your topic number two from the chapter Mechanical Properties of Solid. अब हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं SPRING BALL MODEL और जो INTERATOMIC POTENTIAL ENERGY और FORCE का जो कर्व होता है उसको कैसे समझा जाएगा, उसमें एग्जैक्टली है क्या, वो हम इस टॉपिक में समझेंगे। तो सबसे पहले SPRING BALL MODEL को हम यहाँ देखते हैं। अब होता क्या है, लेट से ये कोई स्प्रिंग यहाँ पे आपके अटैच्ड है, मैं आपको एक अलग सा फिगर बना के दिखा रहा हूँ। ये कोई स्प्रिंग यहाँ पे अटैच्ड है और ये यहाँ पे आपके जो पार्टिकल्स हैं यानी ये जो बॉल्स हैं यहाँ पे अटकी हुई हैं और लेट से इन दोनों के बीच का डिफरेंस है are not, जो ओरिजिनल डिस्टेंस है। Got it. अब आपने थोड़े टाइम बाद क्या किया, आपने इन स्प्रिंग को स्ट्रेच किया। I mean मतलब एक फोर्स आपने यहाँ से लगाई, एक फोर्स आपने यहाँ से लगाई और ये जो स्ट्रिंग है अब यहाँ पे ये स्ट्रेच हो चुकी है, स्ट्रेच हो चुकी है और ये जो यहाँ पे स्ट्रेच हुई है ये डिस्टेंस अब लेट से मैंने ले लिया आर। तो अब होगा क्या, अब होगा क्या कि यहाँ पे आपने देखो बॉडी को डिफॉर्म कर दिया है एक एक्सटर्नल फोर्स से, यानी मैंने इस फोर्स को खींचा है। तो ये जो मेरी इंटरनल फोर्सेस होंगी, ये जो बॉडी की इंटरनल फोर्सेस होंगी, अपनी ओरिजिनल शेप को रीगेन करने के लिए वो भी एक फोर्स को अप्लाई करेंगे। तो अगर मैंने बहुत ज़्यादा स्ट्रेच कर दिया तो ये बॉडी क्या करेगी, ये बॉडी अंदर की तरफ एक अट्रैक्टिव फोर्स लगाना चाहेगी, ठीक है, क्योंकि अट्रैक्टिव फोर्स जब लगाएँगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तभी ये इस ओरिजिनल वैल्यू तक पहुंच पाएँगे, ओरिजिनल लेंथ तक, क्योंकि अपनी शेप को रीगेन करना है। और वहीं पे अगर मैं आपको दिखाऊं कि आपने इन पार्टिकल्स को जब यहाँ पे फोर्स से दबा दिया यानी कंप्रेस कर दिया, तो इंटरनल फोर्सेस अपनी ओरिजिनल पोजीशन को गेन करने के लिए, क्योंकि पार्टिकल्स बहुत पास-पास आ गए हैं, तो वो रिगेन करने के लिए एक फोर्स ऑफ रिपल्शन यहाँ पे लगाएँगे, रिपल्सिव फोर्स यहाँ पे वो लोग लगाएँगे ताकि अपनी ओरिजिनल शेप को वो गेन कर सके। तो SPRING BALL MODEL में यही यहाँ पे थ्योरी है कि जब भी किसी बॉडी को डिफॉर्म किया जाता है एक एक्सटर्नल फोर्स से, तो इन बॉडीज की ये जो इंटरनल फोर्सेस होती हैं ये रीगेन करना चाहती हैं अपनी शेप को। तो जब आप किसी भी स्प्रिंग को स्ट्रेच करोगे तो जो इंटरनल फोर्सेस होंगी वो अट्रैक्टिव फोर्सेस बन जाएँगी, और जब आप कंप्रेस करोगे तो वो एक रिपल्शन आपको देंगी ताकि वो अपने ओरिजिनल साइज को गेन कर ले। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, अगर ओरिजिनल डिस्टेंस, ओरिजिनल डिस्टेंस से बड़ा आपका एक नया डिस्टेंस हो गया जो आपने स्ट्रेच करके लाया था, तब आपकी बॉडी जो होगी वो यहाँ पे जो फोर्स वो डालना चाहेगी, वो डालना चाहेगी अट्रैक्टिव फोर्स। और जब आपका are not, are not यानी <clears throat> आपका ये, सॉरी, जब आपका ये डिस्टेंस जो आर है जब वो बड़ा हो जाएगा, जब वो बड़ा हो जाएगा आपके ओरिजिनल डिस्टेंस से तो अट्रैक्टिव फोर्सेस होगी। और जब आपका ये are not, ये देखो ना आर इस टाइम छोटा है, तो जब आपका are not are से बड़ा होगा तो ये आपको देगा repulsive forces. It's very easy. जब लेंथ ज़्यादा हो जाएगी किसी चीज़ की, जब किसी चीज़ की लेंथ ज़्यादा होगी तो वो अंदर की तरफ अट्रैक्टिव फोर्सेस डालेगी, जब लेंथ छोटी हो जाएगी तो वो बाहर की तरफ रिपल्सिव फोर्स को डालेगी अपनी ओरिजिनल साइज को गेन करने में। अब इसी में INTERATOMIC POTENTIAL ENERGY क्या है? अब पोटेंशियल एनर्जी का हम गेम समझते हैं यहाँ पे है क्या। देखो मैं आपके लिए यहाँ पे कुछ पॉइंट्स को इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूँ और इन्हें बड़े गौर से देखिएगा और फिर इस ग्राफ को भी हम समझेंगे कि एग्जैक्टली वो क्या बोलना चाह रहे हैं। पॉइंट नंबर वन मैं आपको स्टार्ट करता हूं। कोई भी जो एटम होते हैं, जो एटम्स होते हैं आपके किसी भी सॉलिड में, आपको पता होना चाहिए, अभी हमने पीछे फिगर भी देखा था, ये आपस में हेल्ड रहते हैं, दे हेल्ड टुगेदर, ये आपस में चिपके हुए रहते हैं बाय INTERATOMIC FORCES से। ये जो INTERATOMIC FORCES जो हमने पीछे भी देखी थी, उन फोर्सेस से ही ये आपस में हेल्ड रहते हैं टुगेदर। और ये INTERATOMIC FORCES हमने पीछे अभी अभी देखा था, वो आपकी अट्रैक्टिव फोर्स और रिपल्सिव फोर्स भी हो सकती है, कोई भी बनेगी। पहला पॉइंट तो ये है। अब अगर यहाँ पे पार्टिकल्स का आपका मूवमेंट हो रहा था, तो जैसे आपके ओरिजिनल बॉल मॉडल में आपने देखा ये ओरिजिनली यहाँ पे थे, तो जैसे ही आप इन्हें इधर उधर हिलाएंगे तो डेफिनेटली एक पोटेंशियल एनर्जी भी जनरेट होती है, क्योंकि जो पोटेंशियल एनर्जी होती है हमारी वो हमें पता है पार्टिकल के मूवमेंट से होगी, जब आपको किसी हाइट से जाए या इलास्टिसिटी की वजह से होती है, तो एक पोटेंशियल एनर्जी भी जनरेट होती है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं तीसरे पॉइंट पे। तीसरे पॉइंट पे जो मुझे यहाँ पे देखना है, पोटेंशियल एनर्जी जो इस पर्टिकुलर केस में है, वैसे तो पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव बहुत रेयरली आपने देखी होगी, लेकिन इलास्टिसिटी के केस में पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव भी हो जाती है अगर आपका जो यहाँ पे सेपरेशन हो जाए ना, अगर आपका सेपरेशन हो जाए पोटेंशियल एनर्जी का बहुत ज़्यादा एटम्स के बीच, ठीक है, तो अगर मैं कहूँ आपके एटम्स के बीच बहुत बड़ा डिफरेंस अगर क्रिएट हो गया, पोटेंशियल एनर्जी तब नेगेटिव हो जाती है अगर एटम्स हमारे सेपरेट हो जाते हैं। अगर मैं एटम्स को सेपरेट करूँ बहुत लार्ज डिस्टेंस से, बहुत लार्ज अगर कोई डिस्टेंस होता है तो उस वजह से वो लोग क्या करते हैं, एक नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी को दे देते हैं। मैं इस वाले पॉइंट को हटा देता हूं, इसको मैं फिर से थ्योरी में I will cover. Okay, अब दूसरी चीज इसमें जो देखने वाली चीज है अब वो क्या है, फोर्थ पॉइंट जो आप लोगों को ध्यान रखना है वो पॉइंट ये है यहाँ पे, जब मेरा डिस्टेंस, जब मेरा are not are के इक्वल होगा, है ना, तो अभी आपने देखा जब मेरा are not जो ओरिजिनल डिस्टेंस था, आर मेरा डिस्टेंस बना जो मेरा डिफॉर्म होने के बाद जो लेंथ में चेंजेस आए, तो are not अगर आर के बराबर है यानी आपने कुछ भी चीज को चेंज नहीं किया, ठीक है, तो are not जब आर के इक्वल होगा, जब आपने ना तो किसी को स्ट्रेच किया ना कंप्रेस किया, तो उस टाइम पे जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी होगी वो होगी ज़ीरो, जो कि हमने इसको इस ग्राफ में यहाँ पे देखो ज़ीरो है ना, यहाँ पे इस पॉइंट पे तो ज़ीरो है जब are not के बराबर है, और इस टाइम पे आपकी पोटेंशियल एनर्जी तो ज़ीरो रहेगी, और जो इंटर एटॉमिक फोर्सेज हैं, जो आपकी इंटर एटॉमिक फोर्सेज हैं वो भी आपकी यहाँ पे क्या रहेंगी, ज़ीरो, ठीक है। लेकिन सर पार्टिकल्स का मूवमेंट तो थोड़ा-थोड़ा होता ही है हर बार, तो आप लोग क्या करते हैं, इसको ज़ीरो ना कंसीडर करके, पोटेंशियल एनर्जी को ज़ीरो ना कंसीडर करके आप लोग इसके लिए एक नया टर्म यूज करते हो कि नहीं सर हम पोटेंशियल एनर्जी को ना मिनिमम कर देते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ मूवमेंट तो पार्टिकल्स का हमेशा होता है, तो we can not assume कि सर ये ज़ीरो होगा, ठीक है। तो डेट is why हमने इस are not के आगे सबसे नीचे ये कोई पोटेंशियल एनर्जी का अगर कर्व देखो तो मैंने इस you minimum को नीचे लिख दिया है, है ना, बिल्कुल यहाँ ज़ीरो से नहीं चिपटा है क्योंकि हमने एज्यूम किया है कि मिनिमम ही होगा, लेकिन इंटर एटॉमिक फोर्सेस वहां पे ज़ीरो होगी तो are not को इधर रिप्रेजेंट किया गया है। तो ये वो स्टेज है जब आपका कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिजिनल साइज में अगर बैठा है, ओरिजिनल साइज अगर उसका है, आपने कुछ भी चेंज नहीं किया, ना आपने स्ट्रेच किया, ना आपने उसे कंप्रेस किया, आपने कुछ भी नहीं किया, तो ये ओरिजिनल साइज है। इस टाइम पे आपका पोटेंशियल एनर्जी रहता है मिनिमम, और ये पार्ट आपका नीट या JEE के किसी भी एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। तीसरा पॉइंट, फोर्थ पॉइंट पे अब हम चलते हैं। अगर बाई चांस मेरा are not अगर मेरा are not, अगर आपने देखा, अगर मैं are not को देखूं, अगर मेरा are not यहाँ आर से बड़ा है, तो अभी हमने पीछे देखा था, आपको अगर याद हो इसी टॉपिक में, तो आपने यहाँ देखा था जब आपका are not are से बड़ा होगा तो क्या होता है, एक रिपल्सिव फोर्स लगती है, एक रिपल्सिव फोर्स लगती है। पीछे हमने इस चीज को एक्सप्लेन किया है, रिपल्सिव फोर्स। तो are not, ये देखो, ये पूरा आर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये पूरा आर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जब आपकी वैल्यू are से छोटी होगी तो ये कर्व देखिए रिपल्सिव फोर्स की तरफ ही अट्रैक्ट कर रहा है, है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक रिपल्सिव फोर्स को ही अट्रैक्ट कर रहा है। और जब आपका are not are से छोटा हो जाएगा, यानी देखो अब are not इस पॉइंट पे है, अब यहाँ जब आपकी लेंथ बढ़ेगी, जब आपकी यहाँ लेंथ बढ़ेगी तो ये जो कर्व है आपका ये अट्रैक्टिव फोर्सेस के पास चला जाएगा, तो यहाँ पे हो जाता है अट्रैक्टिव फोर्सेस, ठीक है। तो यहाँ से हमें थोड़ा-थोड़ा लॉजिक इसका समझ में आ रहा है and this is the main point. दूसरी चीज बेटा, जब आपका are not are के इक्वल होता है उस टाइम ये जो सेपरेशन होता है, इस सेपरेशन को we call it, हम इसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम सेपरेशन। तो ये ध्यान रखना, इसको इक्विलिब्रियम सेपरेशन बोलते हैं। इक्विलिब्रियम सेपरेशन आपको पता होना चाहिए, इक्विलिब्रियम होता है जिसकी वैल्यू चेंज या नहीं होती है, किसी के बराबर ही रहता है, इक्विलिब्रियम सेटअप स्टेट होता है। तो इसको हम इक्विलिब्रियम सेपरेशन बोलते हैं इस पर्टिकुलर चीज को, ठीक है। तो यहाँ से ये पूरी थ्योरी आपको कवर होगी। अब चलते हैं थोड़ा सा और आगे। तो यहाँ तक आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि क्या चल रहा है। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, आप लोग नोटिस कर रहे होंगे ये जो हमारा कर्व बना है ये धीरे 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 आप देखो तो ये जीरो के बहुत क्लोज आ रहा है, है ना। तो इसका मतलब ये है अगर आप किसी वायर को बहुत स्ट्रेच करेंगे तो एक स्टेज ऐसा आएगा, एक स्टेज हमारा ऐसा आएगा जब ये पार्टिकल्स इंटर, ये मतलब ये जो पार्टिकल्स आपके हैं ये अट्रैक्टिव फोर्सेस को लगाना ही छोड़ देंगे, या ये जो अट्रैक्टिव फोर्स यहाँ पे लगाएंगे वो इतनी नेग्लिजिबल हो जाएगी, इतनी नेग्लिजिबल हो जाएगी कि ये अप्रोच करेगी हमारे ज़ीरो को, ठीक है। जैसे आप किसी भी चीज़ का एग्जाम्पल ले लीजिए, कोई भी चीज़ का, अगर आप किसी चीज़ को बहुत स्ट्रेच करते हैं, लेट से ये आपके पास वायर है, आपने इसको बहुत स्ट्रेच किया, तो चांसेस आर देयर ये जो वायर जो कि spring round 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 spiral form में होती थी, जब आप इसको स्ट्रेच करोगे ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बन जाएगी। तो इस टाइम ये पार्टिकल्स जो इसके होंगे एक अट्रैक्टिव फोर्स तो करना चाहेंगे, लेकिन वो इतना वीक हो जाएगा कि वो अट्रैक्टिव फोर्स बिल्कुल ज़ीरो को अप्रोच करेगा। तो डेट इज़ वाई इस ग्राफ में इसको ऐसे रिप्रेजेंट किया गया है। तो I think interatomic potential energy force curve आपको समझ में आ गया होगा बिल्कुल से। और इसका जो एक कर्व और होता है उसमें वो कुछ भी नहीं करते हैं यार, इसमें ये वो दो लाइन को ड्रॉ करते हैं, यहाँ पे वो आपका are not दिखाता है, यहाँ पे वो आपका are not इधर भी दिखाएगा, यहाँ पे वो फोर्सेस का कर्व जो है वो ऐसे बनता है, यहाँ पे जो कर्व बन रहा है ये ऐसे कर्व बन रहा है, ये आपका मिनिमम हो जाता है, इसी को वो आगे चल के ज्वाइन करवा देते हैं, ठीक है। तो मीनिंग उस कर्व का भी सेम है, इस कर्व का भी ऑलमोस्ट मीनिंग सेम है। तो यहाँ पे ऐसा कोई फ़र्क है नहीं, आप इनमें से किसी भी एक को बना सकते हैं और ये बनाने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन में इसको समझने का ज़्यादा कॉन्सेप्ट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। सो होपफुली आपको ये interatomic potential energy force curve के बारे में थोड़ा-थोड़ा समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली ये कर्व ऐसा बनता क्यों है, ठीक है। So with this thing I am ending this video, hopefully समझ में आ गया होगा। Thank you.